गीतिकाव्य, गीतिकाव्य जो है संस्कृत साहित्य का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। गीतिकाव्य के बारे में हम जानते हैं कि संस्कृत भाषा में कुछ ऐसे छोटे बड़े काव्य हैं, मिलते हैं, यानी कि संस्कृत संस्कृत भाषा में कुछ ऐसे छोटे बड़े काव्य हैं और मिलते भी हैं जिनका विषय श्रृंगार, नीति, भक्ति, वैराग्य आदि है। और इस और इनमें जो है ना आत्मविभंजन की प्रधानता रहती है, किसी विषय की नहीं। आत्मविभंजन की आत्मा हमारी क्या कह रही है, हमारा दिमाग क्या कह रहा है। इन काव्यों को पश्चात विद्वान जो हैं उन्होंने गीति काव्य कहा है, गीति काव्य कहा है और इसे लिरिक कहा जाता है, लिरिकल पोएट्री भी कहा जाता है। ये यूरोपीय यूरोप में जो शोक, प्रेम आदि मार्मिक भावों का अभिव्यक्ति करने वा, वालों गीत प्रधान कविताओं को लिरिक कहा जाता था। जो ये लिरिक शब्द है ना, ये यूरोप से निकला है। वहाँ पर जो भी शोक, प्रेम आदि में चीज़ें गाई जाती थी, उसे उन कविताओं को वहाँ पे लिरिक कहा जाता था। वही आज लिरिक्स बना है। और बात करें कि कुछ विद्वानों ने गीत काव्य को संस्कृत काव्य काव्य शास्त्र में निरूपित खंड काव्य से अभिन्न समझा है। खंड काव्य से क्या समझा? अभिन्न समझा है। अब खंड काव्य की बात करें तो महाकाव्य के कथानक के एक खंड पर आश्रित रचना ही खंड काव्य कहा जाता है। तो कहने का मतलब यही हुआ कि जो हम लिखते हैं, पढ़ते हैं, अपने भाव से, आंतरिक भावों को जो हम लिखते हैं ना, या उससे प्रेम, शोक आदि सारी चीज़ें सॉन्ग गाते हैं, जो वो भी तो एक हमारे दिल की बात होती है, जो हमारी भावनाओं से उत्पन्न हुआ होता है, उसी को क्या कहते हैं? गीति काव्य कहते हैं या लिरिकल पोएट्री कहते हैं। तो आप ध्यान रखना इस बात को, हमेशा ये ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। तो आपको पता चल गया गीति काव्य क्या होता है, लिरिक्स क्या होती है। अब पढ़ते हैं हम कि गीत काव्य के जो लक्षण होते हैं यार, कि एक गीत काव्य में क्या हो सकता है, हम किसे गीत काव्य कहेंगे कहेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि गीत काव्य वह काव्य काव्य प्रकार है जिसमें कवि अपने अंतरंग में, अंतरंग इतना अपने हृदय में उपस्थित कोमल भावों में से किसी एक को केंद्र में रखकर, यानी कि किसी एक विषय को चुनकर उसकी कल्पना केंद्र में रखकर कल्पना शक्ति के द्वारा उसे गेय गेय बनाकर संक्षिप्त रूप में प्रकट करता है। बहुत अच्छी बात कही गई यार कि जब हमारे दिल में किसी तरह के या हमारे मन में, हृदय में किसी तरह के भाव उत्पन्न होते हैं और उसे हम सोच के हम लिखते हैं, जैसे हम शायरी लिखते हैं, कविता लिखते हैं या सॉन्ग लिखते हैं, गज़ल लिखते हैं, तो वही बोला है कि उसके जो हम केंद्र बनाकर संक्षिप्त रूप में प्रकट करते हैं वो गीति काव्य का लक्षण हो सकता है। इसे हम गीति काव्य कह सकते हैं। हृदय में स्थित भाव का अतिरेक होने पर ही गीति काव्य की अभिव्यक्ति होती है और ऐसी रचना निर्माण निर्मित की नहीं जाती, इसकी स्वतः स्फूर्ति होती है। बहुत अच्छी बात, सही बात कही गई है। मैं भी कभी कभार सोचता हूँ, लिखता हूँ, शायरी कविता लिखता हूँ, तो यार अपने आप किसी के बारे में सोचते रहते हैं या बैठे रहते हैं, कुछ कोई भी लाइन आई लिख लेते हैं, फिर धीरे धीरे वो गीत काव्य का रूप ले लेती है। कहने का मतलब कवि का हृदय सुख दुख या किसी धार्मिक, नैतिक भावों में उद्वेलित होकर सहसा काव्य के रूप में फूट पड़ता है। वाह, क्या बात है। मतलब सोचता रहता है, अचानक कुछ याद आता है, वो लिखने लगता है, वो काव्य के रूप में पढ़ में तो एक गीति काव्य का लक्षण यही है। बहुत अच्छी, बहुत अच्छा है ये। चिरकाल में उसकी संजोई हुई कल्पना प्रवाहित होने लगती है। मतलब जो पहले से ही वो बहुत दिन से सोच रहा होता है वो प्रवाहित होने लगती है। उसका जो जैसे घड़ा भर जाता है तो पानी बाहर आने लगता है, उसी तरह वो बहुत दिनों से संजो के रखता है, फिर वो कल्पना का बाँध जो होता है ना, कल्पना का बाँध जो होता है इतना भर चुका होता है कल्पना से कि वो टूट जाता है। उसे गेय छंदों, रागों आदि मृदु शब्दों में निर्मित होने से उसे गेय बनाया जाता है, जैसे छंद आदि हो गए जिसके माध्यम से गाया जाता है। तो गीति काव्य के द्वारा कवि अपने हार्दिक आवेगों को परगम्य बना देता है तो उसे आनंद की अनुभूति होती है। वाह, उसे तभी सही बताया गया कि मैं भी कभी कभी बहुत सारी चीज़ें सोचता रहता हूँ, पर आनंद तभी आता है जब उसे लिख लेता हूँ। और लिख देता हूँ फिर पढ़ता हूँ बाद में तो बहुत आनंद आता है। तो गीत काव्य के आनंद की अनुभूति होती है। गीत काव्य के तीन प्रमुख तत्व माने गए हैं, जैसे भावातिरेक मतलब भाव, जो हमारे हृदय में भाव आ रहे हैं। एक कल्पना हम कर रहे हैं कि यार चलो, एक होती है कि घटना जो हम याद कर रहे हैं, भावना मतलब कहीं हमारे साथ बीता हुआ है, किसी की यादें, एक कल्पना कर रहे हैं कि भाई हो सकता है कि इस समय में ऐसा हो या कल ऐसा हो। और संगीत, तीसरा जो होता है संगीत, बहुत अच्छी बात है, कविता वविता सारी गजल, उसके बाद सॉन्ग। और जहाँ तक भावातिरेक का संबंध है वह किसी कोमल भाव का ही हो, रौद्र भाव का नहीं, मतलब कोमल हो। प्रेम, शोक, भक्ति, नीति, वैराग्य आदि भावना जो है संस्कृत गतिविधियों का विषय रही है। और कवि अपने आवेग को अत्यंत संक्षेप में व्यक्त करता है। हाँ, इसमें मतलब संक्षेप में व्यक्त की जाती है, लिखा जाता है, तभी वह गीति काव्य हो सकता है। गेयात्मक होने पर ही किसी काव्य को गीत कह सकते हैं। वाह, मतलब संक्षिप्त हो और गाने लायक हो, जैसे लिखा जाता है लिरिक्स, गाने लायक हो, संक्षेप में हो, तभी हम गीति काव्य को मान सकते हैं। यही उनके लक्षण हैं। अब बात करते हैं कि गीत काव्य का स्वरूप तथा भेद, स्वरूप कैसा हो सकता है, इसके भेद क्या क्या हो सकते हैं। तो संस्कृत गीत काव्यों में मुख्य रूप से श्रृंगार सबसे अहम जो होता है वो श्रृंगार ही आता है। दूसरा जो होता है नीति, नीतियाँ क्या हो सकती हैं। तीसरा विरह, वियोग कैसे किया जाता है, किसी की याद में तड़प रहे हैं। वैराग्य, सारी चीज़ें छोड़ चुके हों उस समय। भक्ति, किसी की स्तुति कर रहे हो आप, किसी की आराधना कर रहे हो। ऋतु वर्णन, किसी सावन भादव आदि सारी चीज़ों का वर्णन। देवस्तुति, मतलब किसी देवता की पूजा कर रहे हो या मंगलाचरण कर रहे हो, उन सभी का आदि में से किसी एक विषय को चुनकर ये सारी चीज़ें होती हैं जो गीति काव्य के स्वरूप को तथा भेद को बता के रखती हैं कि यार क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें थी जैसे श्रृंगार, नीति, विरह, वैराग्य, भक्ति, ऋतु वर्णन, देव देवता आदि में किसी एक विषय को चुनकर उसे संज्ञात्मक अभिव्यक्ति दी जाती है। मतलब किसी एक विषय को चुनकर उसे गाने योग्य बनाया जाता है तो उसे कहते हैं गीतिकाव्य का स्वरूप मान सकते हैं। मानव को अभिभूत करने के लिए इनमें आत्मा और विषय का साक्षात संवाद निरूपित होता है, क्योंकि आत्मा की स्वरूपोपलब्धि का बिना आनंद की कल्पना नहीं की जाती। सही बात की जाती है कि यार हम कुछ सोच रहे हैं, उसमें अगर हमारा इन्वॉल्वमेंट ना हो और हम उसके विषय में सोच ना रहे हो, कल्पना ना करें, तो वो सारी चीज़ें जो होती है ना, वो किसी की कल्पना संभव नहीं हो सकती कि यार कुछ चीज़ें होती हैं हम देख लेते हैं कि चलो यार हमारे सामने किसी का दिल टूट रहा है, किसी को जुड़ रहा है या कोई किसी के साथ बातें कर रहा है, तो उससे हम केंद्र मान के लिखते रहते हैं और उसके अनुभव को अपने अनुभव के साथ मिला के आगे बढ़ते रहते हैं, कल्पना करते हैं। और बात करें श्रृंगार में, तो श्रृंगार में प्रेमी प्रेमिका के संयोग का हो सकता है, श्रृंगार जो हो सकता है। नीति की बात करें तो नीति जो हो सकता है वो शिक्षकों की महत्ता का हो सकता है। नीति शिक्षा का महत्व हो सकता है, किसी मतलब नैतिक शिक्षा का महत्व हो सकता है, किसी शिक्षक कोई चीज़ें बता रहा है हमारे लिए। विरह में क्या होता है, प्रिय या प्रिया की उत्सुकता, मतलब कि यार आ रही है या नहीं, बैठे हुए हैं। वैराग्य में सांसारिक विषयों का क्षण भंगुरता, मतलब सारी चीज़ें छोड़ चुके हैं कि भैया मुझे वैराग्य, अब मुझे नागा बाबा बनना है। भक्ति आराध, वही बताया था मैंने कि आराधना करना देवताओं की। ऋतु मतलब विभिन्न ऋतुओं का प्राकृतिक परिवेश में मानवीय भावों का और देवस्तुतियों में देव विशेष की महिमा का संस्कृत विषयों में अनुवासित अभिव्यंजन किया गया है। और बात करें कि सभी गीति काव्यों में संदो रसोद्भावन अनिवार्य तत्व है। रसोद्भावन अनिवार्य तत्व, रस होना चाहिए, श्रृंगार करुण तथा शांत रस की निष्पत्ति होनी चाहिए। संस्कृत गीत काव्य में भाषा और भाव का समन्वय होता है, मतलब समानता होता है, मतलब एक समान होते हैं, मतलब भाषा और भाव या दोनों चीज़ें होना चाहिए। समन्वय मतलब सम्मिलित होना चाहिए। जैसे क प्लस अ का बन जाता है या क आ की मात्रा लग जाए, मतलब समान रूप एक निकलता है कि दोनों चीज़ें मिल जाती है, एक नई चीज़ बने। वही होता है संस्कृत गीत काव्य में भाषा और भाव का समन्वय होता है। संस्कृत गीत काव्य के दो वर्ग बताए गए हैं, एक श्रृंगार मूलक, दूसरा भक्ति मूलक। हाँ, इन्हें हम जितना, क्योंकि दो ही चीज़ें बता सकते हैं, श्रृंगार में एक चीज़ हो गया विरह वैराग्य, ये सारी चीज़ें जो हो गया विरह वैराग्य, प्रेमी प्रेमिका, और दूसरा जो होता है भक्ति मूलक। तो ये आप ध्यान रखिए, हमेशा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछे जाता है तो इसे बना के आप लिख सकते हैं।